ओके दोस्तों, samsung ने अपनी galaxy A series के तहत 3 और स्मार्टफोन लॉन्च कर दिए हैं, जिसमें हमारा galaxy A52, galaxy A52 5G और साथ ही galaxy A72 भी देखने को मिल जाएगा। और वहीं दोस्तों कंपनी की तरफ से mid range premium smartphone Galaxy A52 5G के अंदर 120 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है। और साथ ही दोस्तों आपको रेगुलर galaxy A52 और A72 के अंदर 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है। और साथ ही दोस्तों अगर कीमत की बात करें तो galaxy A52 की कीमत आपको 349 यूरो देखने को मिलेगी। इंडियन करेंसी में इसको कन्वर्ट करते हैं तो आपको 30,200 रुपये देखने को मिलेगी। और वहीं अगर बात करें galaxy A52 5G और A72 की, तो A52 की आपको 429 यूरो देखने को मिलेगी, उसकी आपको इंडियन करेंसी में लगभग 37,100 रुपये देखने को मिलेगी। और वहीं हमारा A72 की 449 यूरो, यानी कि उसकी भी अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करते हैं तो आपको 38,800 रुपये देखने को मिलेंगे। ये स्मार्टफोन आपको 4 कलर वेरिएंट में देखने को मिल जाएंगे। और अभी दोस्तों ऑफिशियली कोई स्टेटमेंट नहीं आई है कंपनी की तरफ से कि ये स्मार्टफोन आपको इंडियन मार्केट में कब देखने को मिलेंगे और कैसे देखने को मिलेंगे। ये अभी यूरोपियन कंट्री में लॉन्च हुए हैं, जो कि मैंने आपको इंडियन करेंसी में इसके प्राइस अभी बताए हैं। आने वाले टाइम में जब इंडियन मार्केट में लॉन्च होते हैं तो इसकी प्राइस ज़्यादा भी हो सकती है या थोड़ी कम भी हो सकती है। और वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं इन स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे A52 की। तो इसके अंदर दोस्तों आपको एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और साथ ही इसके अंदर One UI 3.1 देखने को मिलेगा। और साथ ही अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर आपको 6.5 इंच की एक Full HD plus super AMOLED display देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा और ये डिस्प्ले आपको इन्फिनिटी ओ के साथ देखने को मिल जाएगी। और साथ ही स्मार्टफोन में आपको 8 GB की रैम के साथ ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। और वहीं कैमरे की बात करें तो दोस्तों स्मार्टफोन में आपको एक 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, साथ ही इसके अंदर आपको एक 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, 5 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस और साथ ही 5 मेगापिक्सल का आपको एक डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। और साथ ही सेल्फी, इसके अंदर आपको एक 32 मेगापिक्सल की सेल्फी भी देखने को मिल रही है। और इसकी वहीं इसके स्टोरेज की बात करें तो इसके अंदर आपको 256 GB का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा और इसको आप बढ़ा भी सकते हैं, जो कि आप 1 TB तक इसको बढ़ा सकते हैं। साथ ही स्मार्टफोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। और वहीं दोस्तों बात करें A52 5G की, दोस्तों स्मार्टफोन पे भी आपको इसके सेम ही स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेंगे, बस आपको एक अलग देखने को क्या मिलेगा कि इसके अंदर A52 5G के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा और अगर A52 normal वाले की बात करें तो उसके अंदर आपको सिर्फ 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। बाकी स्पेसिफिकेशन में कोई चेंज नहीं है, दोनों की स्मार्टफोन की सेम डिस्प्ले सेम स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। वहीं दोस्तों अब बात करें Samsung Galaxy A72 के स्पेसिफिकेशन की, तो इसके अंदर दोस्तों आपको थोड़ी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल रही है, जो कि आपका 6.7 इंच की Full HD plus super AMOLED display देखने को मिल रही है। इसके अंदर भी आपको इन्फिनिटी ओ का ही सपोर्ट देखने को मिलेगा और साथ ही इसके अंदर भी आपको 90 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। और ये स्मार्टफोन भी एंड्रॉइड 11 पे ही काम करता है, जिसके अंदर आपको One UI 3.1 देखने को मिल जाएगा। और वहीं दोस्तों 8 GB RAM के साथ स्मार्टफोन में भी आपको बैक पे वही 64 मेगापिक्सल का एक प्राइमरी सेंसर, साथ ही 12 मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड सेंसर, 5 मेगापिक्सल का आपको माइक्रो लेंस, साथ ही एक 8 मेगापिक्सल का 3x optical zooming के साथ एक टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाएगा। और वहीं सेल्फी के लिए भी इसके अंदर भी आपको वही 32 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाएगी। और वहीं दोस्तों स्मार्टफोन में भी आपको वही 256 GB का ही इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा और बढ़ाना चाहें तो आप इसका भी 1 TB तक बढ़ा सकते हैं। और स्मार्टफोन में आपको थोड़ी बड़ी बैटरी 5000 mAh की बड़ी बैटरी देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों स्पेसिफिकेशन में कुछ ज़्यादा अंतर है नहीं, दोनों के आपको सेम ही देखने को मिले हैं लगभग तीनों के ही, लेकिन एक 5G का फ़र्क है तो उन दो का तो आप तो बिल्कुल सेम मान ही लीजिए। लेकिन ये थोड़ा स्मार्टफोन थोड़ा महंगा भी है तो स्मार्टफोन में आपको थोड़ी बैटरी ज़्यादा देखने को मिल रही है और वहीं थोड़ी डिस्प्ले भी थोड़ी बड़ी देखने को मिल रही है। वैसे आपको सेम ही कोई स्पेसिफिकेशन में चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं। देखते हैं दोस्तों इंडियन मार्केट में ये स्मार्टफोन कब लॉन्च होते हैं, कितने में लॉन्च होते हैं, आने वाले टाइम में कब लॉन्च होते हैं। जैसे ही लॉन्च होते हैं आपको तो इस चैनल पर वीडियो देखने को मिल जाएगी, कहीं और जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जैसे ही स्मार्टफोन इंडियन में लॉन्च होते हैं आपको किसी ना किसी तरीके से इस स्मार्टफोन पर इनकी प्राइस, इनकी स्पेसिफिकेशन और साथ ही ऑफिशियली अनाउंसमेंट जो होगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।